नमस्कार दोस्तों, सीधे जंगल से आज मैं आपको एक और दुर्लभ जड़ी बूटी की खोज कराता हुआ आपके समक्ष लेके हाजिर हुआ हूँ। ये जो आप औषधि देख रहे हैं, इसके पत्तों को ध्यान से देखिएगा। इसके पत्ते देखने में शीशम के पत्तों के समान नज़र आते हैं। आप इनको ध्यान से देखिएगा। तो इसको शीशमा भूईकंद बोला जाता है। शीशमा भूईकंद या शीशमा सुड़कंद के नाम से ये बूटी पहचानी जाती है। ये शीशमा सुड़कंद या सुड़ भुड़वाल है। तो हम यो कहें कि इसको शीशमा सुड़कंद या सुड़ भुड़वाल आदि नामों से ही इसको पहचाना जाता है। और आम बोलचाल की भाषा में हमारे यहाँ इसको किलरुगा बोला जाता है और इसको सनिया या गुल्हिया के नाम से जानते हैं। तो ये जो गोल पत्ती की होती है इसको हमारे यहाँ गुल्हिया कहते हैं। और दूसरा जो वो इसका पौधा है वो भी मैं जल्द लाऊंगा। ये इसके आप फूल और इसकी फली को देख सकते हैं। ये इसकी फूल और दोनों फली एक साथ सिरे पर जुड़ी होती है। तो ये इसकी फली है। ये आप देखिए, फली को जब पक जाती है तो उसमें आग के समान उसमें रुई निकलती है। तो दोस्तों ये था इसका परिचय। और इसकी औषधि गुणधर्म बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तक सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जो वीडियो डालूँ उसकी जानकारी आप तक पहुँच सके। ये देखिए इसकी, ये अभी परिपक्व अवस्था में होने वाली है। इस फली, दो फलियां आपस में जुड़ी हुई हैं, जैसे अनंत मूल की होती हैं और, और भी औषधियों की होती हैं, लेकिन ये बहुत सूक्ष्म है। इसकी जड़ों को जब हम खोदेंगे तो नीचे आलू के समान कंद निकलता है। इस कंद का यह स्वाद होता है कि अगर आप इसको जैसे ही खोदें वैसे ही अगर धो करके खा लें तो ये स्वादिष्ट लगेगा, वरना 10 से 5 मिनट हो जाएंगे, जैसे ही इसमें हवा लग जाती है तो वो कंद कड़वा हो जाता है। ये उसका कंद है, आलू के समान निकलता है इसका कंद। कहीं कहीं इस कंद की सब्जी भी बनाई जाती है जो बहुत टेस्टी लगती है। इनके पत्तियों में भी एक गुण है, अगर आप इनकी पत्तियों को सुबह चखेंगे तो ये पत्तियां स्वादिष्ट लगेंगी, खट्टी लगेंगी, और बाद में अगर दिन के चढ़ने पर अगर इसको सेवन करेंगे तो बेसुधी हो जाती हैं, बेस्वादित। इसका ये बहुत अच्छा गुण है। और ये जो ये आप देख रहे हैं औषधि, ये बहुत अच्छा काम करती है diabetes के रोगियों के लिए, लिकोरिया के रोगियों के लिए, और ये दुर्बलता का नाश करती है। ये मंदाग्नि यानी भूख को भी बढ़ाती है। वात रोग के समस्त रोगियों के लिए ये लाभकारी है और रक्त को ये शुद्ध करती है। चर्म रोग का ये नाशक है, अनिद्रा को ये दूर करती है और पेट के पुराने से पुराने रोगों में ये गुणकारी है। ये आपके लीवर में और डाइजेशन सिस्टम ठीक करती है। लीवर में और तिल्ली में भी ये बहुत अच्छा फ़ायदेमंद है। इसका योग जो है आप क्या करेंगे, आप इसके कंद को कूट पीस करके और चूरन बना करके आपको सेवन करना है। तो ये बहुत ही अच्छी औषधि है आपकी इन बीमारियों को दूर करने के लिए। अति दुर्लभ चमत्कारी नुस्खों से मैं फिर हाजिर होऊंगा।